हेलो गाइस, आज का हमारा जो वीडियो है वो है Treaty of Versailles पे। वर्साय की संधि 28 जून 1919 को हुई थी और ये किसके किसके बीच हुई थी, क्या थी इसकी कहानी, क्या थी इसके इम्पोर्टेंस, ये सारी चीज़ों के बारे में जो हम लोग आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। प्लस साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि क्यों कहा जाता है कि वर्साय की संधि के साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध की जो है नींव पड़ी थी, that means कि बीजारोपण हुआ था। इन सभी चीज़ों के बारे में जो हम लोग आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel learn history with Rekha में, और हम लोग जो है अब इसे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने से पहले मैं आपसे ये बात जरूर कहूँगी कि अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब it, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो आपका और हमारा साथ जो है वो बना रहेगा और मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए जो है वीडियो लेकर के आती रहूँगी। और प्लीज़ जो है आप बेल आइकन्स को प्रेस करना ना भूलें, जिससे जो है सबसे पहले जो आपको नोटिफिकेशन हमारी वीडियो की मिल सके और आप जो है वीडियो को देख सकें। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो है आपको इस वीडियो में ये ज़रूर जानने को मिलेगा कि ये वर्साय की संधि के माध्यम से, इस वर्साय की संधि के वजह से जो है द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत के लिए जो है बीजारोपण जो है वो कैसे हुआ था। तो है ना, हम लोग जो है अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हम लोग अब ये जानेंगे कि वर्साय की संधि का इंट्रोडक्शन देखेंगे। वर्साय की संधि जो है वो क्या थी, कहाँ हुई थी, कैसे हुई थी, ये सब सारी चीज़ों के बारे में पहले हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए क्या है कि 28 जून 1919 को फ्रांस की राजधानी पेरिस में स्थित वर्साय के राजमहल में मित्र राष्ट्रों एवं जर्मनी के बीच हुई थी, है ना। यहाँ पे जो है आपको ये चीज़ याद रखना होगा, ये चीज़ जानना होगा कि वर्साय की संधि जो है वो कब हुई थी और कहाँ हुई थी। तो वर्साय की संधि जो है वो 28 जून 1919 को हुई थी, फ्रांस की राजधानी पेरिस में वर्साय के राजमहल में। ये जो है किसके किसके बीच हुई थी, तो मित्र राष्ट्र और जर्मनी के बीच हुई थी। इस संधि में अमेरिका के राष्ट्रपति Woodrow Wilson, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयल जॉर्ज, फ्रांस के प्रधानमंत्री जॉर्ज क्लेमेंसो तथा इटली के प्रधानमंत्री ऑरलैंडो शामिल थे, है ना। इस ट्रीटी में जो है अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, इटली, ये सब के जो है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति ये लोग जो है शामिल थे और प्लस जो है जर्मनी जो है वो इनके बीच जो है ये ट्रीटी हुई थी। वर्साय की संधि में द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण हो चुका था, क्योंकि यह संधि, इस संधि में जर्मनी के साथ काफ़ी अपमानजनक शर्तों, शर्तें लागू करने की बात कही गई थी, है ना। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि वर्साय की संधि जो हुई थी मित्र राष्ट्र और जर्मनी के बीच, अलाइड पावर और सेंट्रल पावर जर्मनी जो था उसके बीच, इसलिए इसमें जो है ये बात इम्पॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि जितनी भी जो वर्साय की संधि की जो शर्तें रखी गई थी वो हर शर्तें जो है जर्मनी के जो है विपक्ष में था, मतलब जर्मनी के सपोर्ट में नहीं था, जर्मनी के लिए जो वो यूज़फुल नहीं था, फ़ायदेमंद नहीं था, हर तरीके से जो है जर्मनी को उससे नुकसान था, उसका एक तरीके से अपमान किया जा रहा था। क्यों अपमान किया जा रहा था? क्योंकि जो है सभी लोगों ने जो है प्रथम विश्व युद्ध के लिए जो है First World War के लिए जो है जर्मनी को जो है रिस्पॉन्सिबल ठहराया था कि मतलब कि उसी की वजह से ये युद्ध हुआ है और इसलिए जो इतनी अपमानजनक शर्तें जो है उस पर लागू की गई थी। ये जो आपका जो पिक्चर है ये है आपका वर्साई के राजमहल से फ्रांस की राजधानी जो पेरिस थी वहाँ की जो Treaty of Versailles जब हो रही थी उस टाइम का ये पिक्चर है। और इसमें जो है साथ में लोग जो है टेबल पे बैठ करके जो है ट्रीटी के बारे में जो है डिस्कस कर रहे हैं और पेपर वगैरह साइन कर रहे हैं। नेक्स्ट जो देखिए ये है आपका, तो ये क्या है आपका ट्रीटी ऑफ पीस है ना। वर्साय की संधि को जो है पीस ट्रीटी भी कहा जाता है, शांति संधि, क्योंकि जो है ऐसा माना जाता है कि अलाइड पावर जो थे वो और सेंट्रल पावर, इन दोनों के बीच में जो ट्रीटी हुई थी जर्मनी के बीच में, तो इसमें जो है लोगों को लगा था कि हम लोग जो ये ट्रीटी करेंगे तो इससे जो है शांति बनी रहेगी, बट ऐसा नहीं हुआ था। ये आगे चल करके और विस्फोटक रहा है ना, और जो है ये घातक सा, साबित हुआ था वर्साय की संधि, जिसके कारण जो है द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। तो ये जो आपका, आपका जो पिक्चर इमेज जो आप देख रहे हो ये है आपका वर्साय की संधि की जो है जो रजिस्टर होते हैं, जो फाइल होते हैं, उसका जो ये फ्रंट पेज है और इसी फाइल में जो है सारी बातें जो है वो मेंशन की गई थी। नेक्स्ट अब हम लोग आगे देखेंगे कि इस संधि की जो है इंपॉर्टेंस क्या थे या इंपॉर्टेंस पॉइंट्स जो हैं वो क्या थे। तो देखिए इस संधि के मुख्य जो है बातें निम्न थी। The main points of this treaty were, first point क्या है कि 1871 में जर्मनी के ने फ्रांस से एल्सेस लॉरेन के प्रदेश छीन लिए थे, जिसके कारण जर्मनी को यह प्रदेश फ्रांस को वापस करने पड़े थे, है ना। 1871 में जो है जर्मनी क्या करता है कि फ्रांस से जो है उसका एक प्रदेश जो है आपका एल्सेस लॉरेंस, उसे जो है वो छीन लेता है, उसे जो है उस पर अधिकार कर लेता है और इस कारण जो है फ्रांस को ये मौका मिल गया और उसने जो है ये प्रस्ताव रखा इस वर्साय की संधि के थ्रू कि आपको जो है ये प्रदेश हमें देना होगा, है ना। तो जर्मनी से जो है वो प्रदेश जो है लेकर के जो है फ्रांस को वापस कर दिया था। That means कि जीती हुई चीज़ जो है उसे वापस ले ली गई, किससे, तो जर्मनी से। तो ये जो है जर्मनी का एक अपमान हुआ। दूसरा क्या है, तो जर्मनी के राइनलैंड अर्थात राइन नदी एवं उसके आसपास के क्षेत्र पंद्रह वर्षों के लिए मित्र राष्ट्रों की सेना अस्थायी रूप से रहेगी, जिससे जर्मनी इस क्षेत्र में किलेबंदी ना कर सके, है ना, किलेबंदी ना कर सके। तो यहाँ पे जो है क्या है पॉइंट है आपका इम्पोर्टेंट कि जर्मनी का जो राइनलैंड जो था, जो राइन नदी के किनारे स्थित था, उस पे जो है मित्र राष्ट्रों ने जो है लाइट पावर ने जो है ये शर्तें रखी, ऐसा जो है प्रपोजल रखा कि फिफ्टीन ईयर तक जो है हमारी सेना, that means कि मित्र राष्ट्रों की सेना जो है अस्थायी रूप से जो है रहेगी। और इससे जो है क्या हुआ कि वो नज़र रखेगी कि जर्मनी जो है किलेबंदी ना कर सके। मतलब अस्थायी सेना रखने के पीछे जो है कारण यही था कि जर्मनी जो अपना फोर्टिफिकेशन ना कर सके, वो अपने आप को जो है सेफ ना कर सके, प्लस अपने पावर को बढ़ा ना सके। थर्ड पॉइंट है आपका कि कोयले के प्रसिद्ध सार क्षेत्र फ्रांस को दे दिए गए। अब जो कोयला का जो माइंस था सार क्षेत्र में, वो जो है उससे लेकर के जो है आपका फ्रांस को दे दिया गया। मतलब पूरे तरीके से जो है उसे स्टेप बाय स्टेप जो है उसे अपंग बनाया जा रहा है, हम कह सकते हैं निहत्था बनाया जा रहा है, उसका अपमान किया जा रहा है। मतलब हर इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, वैल्यूबल चीज़ जो है उसे जो है छीन ली जा रही ताकि वो आर्थिक रूप से भी जो है वो कमज़ोर हो जाए, इकोनॉमिक रूप से भी वीक बनाया जा रहा है उसे। फोर्थ है कि मित्र राष्ट्रों ने पोलैंड एवं चेकोस्लोवाकिया को राज्य की मान्यता दिलवाई, जिससे जर्मनी की पूर्व सीमा का पर नुकसान उठाना पड़ा। अब मित्र राष्ट्र जो है वो क्या करते हैं कि पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया जो राज्य था, क्षेत्र था, उसको जो है राज्य की मान्यता दे देते हैं और इससे जो है जर्मनी को जो है ईस्टर्न क्षेत्र में जो है आपका नुकसान उठाना पड़ जाता है। नेक्स्ट अब हम लोग पॉइंट देखेंगे तो देखिए पॉइंट सिक्स जो है वो क्या है कि जर्मनी की सेना की अधिकतम जर्मनी की सेना की अधिकतम संख्या एक लाख कर दी गई। हवाई जहाज़ों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। सैन्य शक्ति का भी सॉरी सैन्य शक्ति को भी सीमित कर दिया गया। केवल छह युद्ध तोप रखने की इजाज़त दी गई। पनडुब्बियों को भी मित्र राष्ट्रों को सौंपने की बात कही गई। इन सब चीज़ों पर निगरानी रखने के लिए जर्मनी के खर्च पर मित्र राष्ट्रों का एक सैनिक आयोग स्थापित किया गया। अब देखिए यहाँ पे इम्पोर्टेंस क्या है कि जर्मनी को जो है पूरे तरीके से जो है लिमिट कर दिया गया है ना, कि आप जो है एक लाख सेना से अधिक नहीं रख सकते हैं। दूसरा, हवाई जहाज़ जो था उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है ना, एक लाख सेना जो था उसको रखने की उसे इजाज़त दी गई कि आप इससे अपनी सेना की संख्या नहीं बढ़ा सकते हैं। हवाई जहाज़ पर प्रतिबंध लगा दिया गया। नौ सैनिकों की शक्ति जो थी उसे सीमित कर दी गई, मतलब आप जो है अपने पावर को अब नहीं बढ़ा सकते हो। युद्ध तोप जो थे उसे सिर्फ छः रखने की इजाज़त दी गई थी, उसको बढ़ाने की इजाज़त नहीं थी। प्लस जो पनडुब्बी जो होते थे उनको भी जो है मित्र राष्ट्रों को सौंपने की बात कही गई। अब इसके अलावा भी इन सारे चीज़ों पे निगरानी रखने के लिए कि कहीं वो अपनी सेना को बढ़ा तो नहीं रहा, अपने अपने नौसैनिक शक्तियों को जो सीमित किया गया उसको तो बढ़ाने की कोशिश नहीं कर रहा है, तो इन सब चीज़ों पे निगरानी रखने के लिए भी जो है मित्र राष्ट्रों ने क्या किया कि एक सैनिक आयोग की जो है स्थापना की, वो भी किसके खर्च पे, तो जर्मनी के खर्च पे। मतलब एक तरीके से जो उसके उसे इकोनॉमिक रूप से वीक भी बनाया जा रहा है और जो है और, और भी उससे खर्च भी करवाया जा रहा है। सेवन पॉइंट यहाँ आपका है कि इस प्रकार सैन्य दृष्टिकोण से दृष्टिकोण से जर्मनी को निहत्था बना दिया गया है ना। अब देखेंगे अगर हम लोग तो ये जितने चीज़ें जो उनसे छीन ली गई थी इन सभी वजह से जो है उसे सैन्य दृष्टिकोण से भी निहत्था बना दिया गया। अब देखिए क्या है कि इन इस संधि के अनुसार जर्मनी को अपने सारे अपने सारे उपनिवेश थर्टीन परसेंट है ना, जितना उपनिवेश था उसका जो है थर्टीन परसेंट जो है भूभाग आपका, फिर टेन परसेंट आबादी, सेवेंटी फाइव परसेंट लोह भंडार और ट्वेंटी सिक्स परसेंट कोयला भंडार जो है फ्रांस, पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया को देने पड़े, है ना। अब जो है क्या बोल रहा है कि इस संधि के अकॉर्डिंग जो है थर्टीन परसेंट जो है भूभाग हो गया, टेन परसेंट जो है आबादी हो गई, सेवेंटी फाइव परसेंट लोह भंडार, ट्वेंटी सिक्स परसेंट कोयला भंडार, ये सब सारे जो है उसे जो है देने पड़े किसे, तो फ्रांस, पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया को, इन सभी को जो है उसे देने पड़ गए। अब मतलब उसके सारे चीज़ जो है उनसे उसे छीने जा रहे हैं। फिर आगे देखिए क्या है कि प्रथम विश्व युद्ध का सबसे बड़ा आरोपी जो है जर्मनी को घोषित किया गया तथा उसे मित्र राष्ट्रों ने इस युद्ध की क्षतिपूर्ति के लिए जो है छः अरब डॉलर का जुर्माना भी लगाया। मतलब इतना कुछ तो होने के बाद भी जो है उसे जिम्मेवार तो खैर ठहराया ही गया था, लेकिन इतना कुछ उससे लेने के बावजूद भी जो है उसे हर्जाने के रूप में जो है छः अरब डॉलर जो है उस पर जुर्माना लगाया कि आपको जो है छः अरब डॉलर जो है पे करना पड़ेगा हर्जाने के रूप में, मतलब जितना हम लोग को नुकसान उठाना पड़ा। फिर आपका कि नील नहर का अंतर्राष्ट्रीयकरण जो है आपका किया गया, जिसे सभी जहाज़ों के लिए जो है खुला छोड़ दिया गया। मतलब कि जैसे हवाई जहाज़ पे हम लोगों ने भी पढ़ा कि हवाई जहाज़ को जो है लिमिट कर दिया गया था आपका, और उसके अलावा लेकिन फिर भी जो है हवाई जहाज़ पे जो प्रतिबंध लगा दी गई थी, लेकिन आपका नील शहर जो था उसको अंतर्राष्ट्रीयकरण किया गया उसका, और वहाँ पे जो सभी जहाज़ों के लिए जो उसे खुला छोड़ दिया गया, मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय मतलब इंटरनेशनल हो गया वो, मतलब अदर कंट्री से जो है वहाँ पे जो है हवाई जहाज़ जो है वो लैंड कर सकती है, वहाँ से आ सकती है, वहाँ से जा सकती है, ये किया गया। और जो है पूरे जनवरी में जो है उस पर बैन लगा दिया गया था, हवाई जहाज़ पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। सिर्फ जो है अंतर्राष्ट्रीयकरण किया गया था, सिर्फ जो है बाहर से जो है वहाँ पे लोग आ सकते हैं। जर्मनी के अनेक औद्योगिक एवं आर्थिक क्षेत्र को मित्र राष्ट्रों ने अपने अधिकार में ले लिया था। अब जर्मनी का जितना भी जो अधिकतर जो है आपका औद्योगिक और आर्थिक क्षेत्र था उसको मित्र राष्ट्र मित्र राष्ट्र जो थे उसको अपने अधिकार में ले लिया। जैसे उसका सार क्षेत्र हो गया, कोयला का भंडार जो था आपका, लोहे भंडार था, ये सब सारे चीज़ों को जो है वो जो है अपने अधीन कर लेता है। तो जितने भी जो आर्थिक और औद्योगिक क्षेत्र थे उन सभी रूप में भी जो है उसे जो है निप, निप आपका जो है अपंग बनाया गया, उसे उसके साथ उसका अपमान किया गया। इसलिए कहा जाता है कि वर्साय की संधि जो है वो एक अपमानजनक संधि थी। इसके अलावा देखिए क्या है कि 28 जून 1919 को वर्साय की संधि में ही द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण हो चुका था, क्योंकि इस संधि के तहत जर्मनी को पूरे तरीके से निहत्था बना दिया गया था और यह संधि जर्मनी के लिए एक अपमानजनक संधि थी, है ना। ये कहा जाता है कि वर्साय की संधि जो है वो एक अपमानजनक संधि थी। तो वो क्यों थी अपमानजनक संधि? तो अब जो है आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि वर्साय की संधि जो थी वो जर्मनी के लिए वो एक अपमानजनक संधि क्यों थी, क्योंकि उसे जो है इकोनॉमिक रूप से उसे जो है आपका जो है पूरे तरीके से जो है उसे अपंग बनाया गया था, उसे निहत्था बनाया गया था, हर क्षेत्र में जो है उसे नुकसान ही नुकसान हुए थे इस इस संधि के थ्रू। लेकिन जो है फाइनली जो है उसे ये संधि माननी पड़ी थी, क्योंकि जो है वो युद्ध में हार गया था। लेकिन है ना, ये अपमानजनक संधि थी, लेकिन ये अपमान जो है लोग कितने समय तक बर्दाश्त करते हैं, इसका जो है कभी ना कभी विस्फोट होना था ही। तो वो विस्फोट जो है देखिए कैसे हुआ कि हिटलर और जर्मनी के लोग इसे एक अपमानजनक संधि मानते थे, क्योंकि उस पर यह संधि जबरदस्ती थोपी गई थी। इसलिए जर्मनी के लोग और हिटलर इस अपमानजनक संधि का बदला लेना चाहते थे, है ना। जर्मनी में जो हिटलर था वो और जो जर्मनी के जो लोग थे वो लोग सब जान मानते थे कि ये जो है संधि जो है ये अपमानजनक संधि है, इस पे ये जो है ज़बरदस्ती हम पे थोपा गया है, हमें मानने पे विवश किया गया है। लेकिन फाइनली जो है वो कितने समय तक इसे मानेंगे, तो कभी ना कभी जो है इसका जो है ब्रेक होना जो है वो बनता है। और यही चीज़ हुआ आपका इस संधि में कि वो उसका जो है ब्रेकअप हुआ, वो टूट गया वो संधि, और जर्मनी ने जो है धीरे धीरे करके जो है उस संधि को जो है ब्रेकअप करना स्टार्ट कर दिया। जैसे सबसे पहले उन्होंने क्या किया, जर्मनी ने नाइनटीन जर्मनी ने जो है वो 1935 में वर्साय की संधि का उल्लंघन कर अपनी सेना का विस्तार करना प्रारंभ कर दिया, है ना। जो उस पर जो लिमिटेशन रखा गया था कि आप जो है एक लाख सेना से अधिक जो है आप नहीं रख सकते हैं, तो 1935 में जो है वो जर्मनी क्या करता है कि अपनी उस उस वर्साय की संधि का उल्लंघन कर देता है, उसको उसका जो है ब्रेकअप उसको तोड़ देता है और जो अपनी सेना का जो है वो विस्तार करना प्रारंभ कर देता है। फिर जो है क्या है कि धीरे धीरे अपने साम्राज्य का भी विस्तार करना प्रारंभ कर देता है, है ना। धीरे धीरे जो उससे जो क्षेत्र उससे जो है वापस छी जो उससे जो छीने गए थे उसे जो वो वापस जो है लेना, उस पर अधिकार करना जो है वो प्रारंभ कर देता है, स्टार्ट कर देता है। और इन्हीं सब कारणों की वजह से जो है आगे चल करके द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी, है ना। जर्मनी का जो है ये जो स्टार्टिंग हुआ कि वो अपने सैनिकों को बढ़ाना शुरू कर दिया, फिर जो है अपने जो प्रदेश जो थे उसके अपने साम्राज्य का विस्तार करना शुरू कर दिया, क्योंकि जो है आर्थिक रूप से जो है उसे बहुत नुकसान हुआ था और वो अपने आर्थिक रूप से जो है वो स्ट्रांग होना चाहता था, अपने अपमान का बदला लेना चाहता था, और इसलिए जो है उसने जो है फाइनली जो है वर्साय की संधि का जो है उल्लंघन कर दिया, उसे तोड़ता चला गया और अपने पावर को बढ़ाता चला गया। और जैसे जैसे उसने जो है अपने पावर को बढ़ाना शुरू किया, आगे चल करके जो है वो जब पोलैंड पर जब आक्रमण करता है तो उसी समय से जो है आपका द्वितीय विश्व युद्ध जो है वो उसकी जो है वो शुरुआत हो जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि वर्साय की संधि जो थी वो एक अपमानजनक संधि थी और वर्साय की संधि में ही जो है द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण हो चुका था। तो फ्रेंड ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, और साथ ही साथ मैं ये ज़रूर कहूँगी आपसे, आप, आप लोगों से कि अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपके लिए मैं जो है इसी तरह से यूज़फुल वीडियो लेकर के आती रहूँ। आपका और हमारा साथ जो है वो बना रहे।